नमस्कार, आज इस वीडियो में मैं आपको गाइड करूंगी कि कैसे आप किसी भी जगह की परफेक्ट डायरेक्शंस ले सकते हैं। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये जानना कि हमारा नॉर्थ कहाँ पर है, किसी भी प्रॉपर्टी का जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन किधर है, उत्तर जो दिशा है वो कहाँ पर है। उसके दो चीज़ तरीके होते हैं। एक होता है कि हर जनरली हर आदमी को पता होता है कि हाँ मेरा टेंटेटिव नॉर्थ मेरे इस तरफ है, या बहुत लोगों को ये पता होता है कि हमारा जो सनराइज़ है वो सामने से होता है, तो जहाँ से सनराइज़ होता है ऑफ कोर्स उसके लेफ्ट हैंड साइड पे हमेशा नॉर्थ होता है। ये तो हो गया एक टेंटेटिव जानना कि हाँ मेरी नॉर्थ डायरेक्शन इस तरफ है। अब बहुत लोग जो है वो मोबाइल कंपासेस से अपनी डायरेक्शंस देखते हैं। देखिए, वास्तु में हमेशा हमेशा ये होता है कि जो परफेक्ट डायरेक्शंस होती हैं वो magnetic compass से ली जाती हैं। जो फिजिकल कंपास है उससे हमेशा जो है वो मैग्नेटिज्म, जो मैग्नेटिक नॉर्थ है वो उससे मेजर करना चाहिए। अब आप इस इमेज में देखिए, मैंने एक ही जगह पर तीन डिफरेंट कंपास मतलब मोबाइल कंपासेस रखे हुए हैं, तीन डिफरेंट मोबाइल्स रखे हैं विद थ्री डिफरेंट कंपासेस, और तीनों जो हैं वो डिफरेंट नॉर्थ दिखा रहे हैं। अब आप कौन से नॉर्थ पे विश्वास करेंगे? इससे तो पूरा एनालिसिस ही चेंज हो जाएगा। तो इसीलिए हमेशा जब भी आपको कहीं का एनालिसिस करना है, कोई सिलेक्शन करना है, प्रॉपर्टी खरीदनी है, तो हमेशा magnetic compass का यूज़ करिए और फिर उससे जानिए कि प्रॉपर नॉर्थ डायरेक्शन कैसे ली जाती है। आइए मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ये एक बहुत ही सिंपल सा magnetic compass है जो कि आपको किसी भी स्टेशनरी की दुकान पे मिल जाएगा साठ सत्तर सौ रुपये के अंदर। अब आपको ये देखना है कि आपको कौन सा कंपास खरीदना है। सबसे इम्पॉर्टेंट होता है जब भी आप कोई कंपास खरीदते हैं तो हमेशा देखिए कि इसकी ये जो नीडल है बहुत ज़्यादा हिले नहीं और जल्दी रेस्ट पे आ जाए। अगर किसी कंपास की नीडल बहुत ऑसिलेट करती है या बहुत देर तक हिलती रहती है, इसका मतलब वो कंपास सही नहीं है और वो आपको एक्यूरेट डायरेक्शन नहीं बताएगा। तो जब भी आप कोई magnetic compass खरीदते हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि उसकी जो नीडल है वो जल्दी रेस्ट पर आ जानी चाहिए। अब देखिए क्या है, सबसे पहले आपको जहाँ पे भी डायरेक्शन लेनी है वहाँ पे देखिए कि कोई लकड़ी की टेबल हो या किसी किताब पर रखें। हम वैसे जनरली वास्तु में हम लोग ये कहते हैं कि आपको ज़मीन पर कंपास रख के डायरेक्शंस लेनी चाहिए, परंतु आजकल के जो कंस्ट्रक्शंस होते हैं या वेस्टर्न कंट्रीज़ में या साउथ ईस्टर्न एशियन जो कंट्रीज़ होती हैं उनमें इतने ज़्यादा ऑप्टिकल फाइबर्स का यूज़ होता है कि जैसे ही हम कंपास ज़मीन पे रखते हैं, मैंने 90 डिग्री 180 डिग्री तक के टिल्ट देखे हैं। तो ये बहुत अनिवार्य हो जाता है कि आप हमेशा किसी वुडन बेस पे हमेशा अपने कंपास को रखें। अब देखिए, जब भी आप कंपास रखते हैं, अब जैसे मुझे मालूम है कि मेरा टेंटेटिव नॉर्थ मेरे पीछे है, मतलब इस समय मैं साउथ फेस किए हुए हूँ, तो अब मैंने अगर मान लीजिए यहाँ पे ऐसे अपना कंपास रखा, देखिए घर के सेंटर में आप ये कंपास ज़मीन पर रखिए, या तो ज़मीन पर रखिए या किसी लकड़ी की टेबल पर रखिए या किसी लकड़ी के आप नीचे पट्टे पर भी रख सकते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखिए दो चीज़ें, एक इसकी नीडल है और एक नीचे का डायल है। सबसे पहले आप नीडल भूल जाइए, सबसे पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इसके डायल को एडजस्ट करना। सबके घरों में जनरली नीचे जो है ये फ्लोरिंग की लाइंस होती हैं, तो ये जो फ्लोरिंग की लाइंस अगर 90 डिग्री है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसको नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट जो है वो रेफरेंस लाइंस लेके चल सकते हैं। अब मुझे मालूम है कि मेरा जो नॉर्थ है वो इस तरफ को है, तो मैंने अपने जो डायल को नॉर्थ साउथ एक्सिस पे जो है वो स्ट्रेट करके रखा हुआ है। अब यहाँ पे डायल को मैंने सीधा किया है। अब आप देखेंगे कि नीडल जो है वो रेस्ट पर आ गई है और ये जो नीडल है ये मेरे नॉर्थ से एन से थोड़ा सा शिफ्टेड है। इसका मतलब अगर मैं देखती हूँ तो ये तकरीबन 10-12 डिग्री का जो है वो टिल्ट दिखा रही है वेस्ट की तरफ। इसका मतलब इस प्रॉपर्टी का नॉर्थ सीधा नहीं है और वो 12 डिग्री टिल्टेड है वेस्ट की तरफ। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस डिग्री को फाइंड आउट करना कि ये वेस्ट की तरफ टिल्टेड है, कहीं कहीं ईस्ट की तरफ टिल्टेड भी आ सकती है, 10 डिग्री, 12 डिग्री, 20 डिग्री, 30 डिग्री, किसी भी टिल्ट तक ये जो है ये जा सकती है। तो हमेशा देखिएगा इस टिल्ट इस टिल्ट को आपको बहुत ध्यान से निकालना है। आइए मैं एक और सरलता से समझाने का प्रयास करती हूँ। ये इस प्रॉपर्टी का जो है वो फ्लोर प्लान है, नक्शा है। अमूमन सबके पास जो है वो घरों के नक्शे होते हैं, अगर आपके पास है तो आप उसका एक प्रिंट आउट लेके ज़मीन पर रखिए। अब देखिए ये हमें आइडिया हो गया है कि इस जो प्रॉपर्टी का है वो नॉर्थ है, वो इस तरफ है। इसका मतलब ये वाली जो ये एक्सिस है, ये वाली जो दीवार है, ये मेरी ईस्ट वेस्ट एक्सिस है और ये जो जो भी ये हमारी खड़ी हुई ये दीवारें हैं, वर्टिकल वॉल्स हैं, ये हमारी नॉर्थ साउथ एक्सिस है। अब आप किसी भी दीवार को अपनी रेफरेंस लाइन ले सकते हैं। अब मान लीजिए ये मैंने जो कंपास है ये मैंने ईस्ट वेस्ट इस लाइन पे ऐसे सीधा करके रखा। आप देखेंगे कि ये जो ईस्ट वेस्ट लाइन है ये मैंने इस ईस्ट वेस्ट लाइन पे इस कंपास को सीधा करके रख दिया है। तो अब ये जो मेरा नॉर्थ है ये टिल्ट वहीं के वहीं दिखा रहा है, 12 डिग्री का टिल्ट दिखा रहा है। अब मैं इस पेपर पर ये जो टिल्ट है ये मार्क कर दूंगी, या तो आप इसको मार्क कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि नॉर्थ जो है वो 12 डिग्री वेस्ट की तरफ टिल्टेड है या नॉर्थ जो है वो 10 डिग्री 20 डिग्री जितना भी डिग्री है ईस्ट की तरफ टिल्टेड है। जहाँ पे भी ये जो नीडल है ये जा रही है उतना डिग्री कैलकुलेट करके आप लिख लेंगे तो यही इस प्रॉपर्टी की परफेक्ट डायरेक्शंस है। देखिए डायरेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है फाइंड आउट करनी, क्योंकि 5 डिग्री के बाद अगर टिल्ट में चेंज होता है तो वास्तु बदल जाता है, घर के जो पद हैं वो सारे पद बदल जाते हैं। तो इसीलिए आप जब भी अपने कहीं का भी नॉर्थ डायरेक्शन निकालते हैं तो ये प्रोसीजर फॉलो करिए, इससे आपको एग्जैक्ट एकदम एक्यूरेट जो है वो डिग्री पता लग जाएगी आपके नॉर्थ डायरेक्शन की।
अंत में मैं कुछ पॉइंटर्स द्वारा समराइज़ करूंगी और आपको कुछ और टिप्स बताऊंगी कि डायरेक्शन लेते हुए आपको किन किन चीज़ों का और ध्यान रखना है। सबसे पहले चीज़, आपको magnetic compass से हमेशा डायरेक्शंस लेनी है। हमेशा किसी लकड़ी की टेबल पर रखिए या लकड़ी का नीचे कोई पीस रखिए। हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप डायरेक्शन ले रहे हैं तो आप किसी बीम के नीचे तो नहीं खड़े हो रहे हैं। अगर लकड़ी की टेबल या लकड़ी का पीस नहीं है तो आप दो तीन किताबों का भी उपयोग कर सकते हैं। देखिए, आजकल बहुत इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती हैं, ऑप्टिकल फाइबर्स का यूज़ होता है, तो मैग्नेटिक जितनी भी नए कंस्ट्रक्शंस होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा magnetic compass में डिफ्लेक्शन भी आता है। जब भी आप डिग्री ले रहे हैं तो अपने पास किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ना रखें, मोबाइल को बहुत पास में ना रखें। ध्यान रखें कि कोई लैपटॉप या कोई माइक्रोवेव या किसी भी प्रकार का कोई जो उपकरण है वो आपके पास ना हो। हमेशा डिग्री लेते हुए हर चीज़ से दूर रहिए। अपनी बॉडी से अगर आप ज़मीन पे रख कर नहीं ले रहे हैं, अपनी बॉडी हाथ में रख कर ले रहे हैं तो हाथ जो है वो थोड़ा सा दूर रखिए, क्योंकि हमारी बॉडी के भी मैग्नेटिज्म से हमारी जो नीडल है इस पर फ़र्क पड़ता है। अगर आप ये छोटे छोटे पॉइंटर्स का ध्यान रखेंगे तो आप मानिए आप हमेशा एक्यूरेट डायरेक्शंस कहीं की ले पाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो द्वारा आपको मैंने कुछ टिप्स दिए होंगे जिनसे कि आप सीख पाए होंगे कि कैसे आप कहीं की भी परफेक्ट डायरेक्शंस ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आपका कोई सुझाव है तो हमें बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। नमस्कार, जय हिंद।